हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर थ्री, जिसका नाम है कान भय बस बांसुरी के। इसके कवि है रसखान। यहाँ प्रस्तुत प्रथम कवित में सदैव कृष्ण के पास रहने वाली बांसुरी से गोपियाँ ईर्ष्या करती है। सोतिया डाह से पीड़ित गोपियाँ अब ब्रज में रहना नहीं चाहती है, क्योंकि उनका स्थान अब बांसुरी ने ले लिया है। प्रथम पद में बताया है कवि ने कि जो कृष्ण के पास सदा हमेशा उनकी जो बांसुरी रहती है, उससे सारी ब्रज की गोपियाँ उससे ईर्ष्या करती है। और दूसरे कवित में कृष्ण का संवाद रचने वाली गोपियाँ सोतिया डाह के कारण उनकी बांसुरी को जो कृष्ण जो कृष्ण के ऑटो पर थी, को अपने ऑटो पर रखने से इनकार करती है। कवि ने दोनों कवितों में गोपियों की मनस्थिति का मार्मिक वर्णन किया है। दोनों ही पदों में, दोनों ही कवित में गोपियों पर, गोपियों की मनस्थिति क्या हो रही है, रसखान कवि ने इस चैप्टर में बताया है। तो हम प्रथम कवित पढ़ेंगे। कान बहे बस बांसुरी के, अब कौन सखी हमको चाहिए। निसिगोस रहे संग साथ लगी, यह सोतिन तापन क्यों सहिए। जिन मोही लियो मन मोहन को, रसखानी सदा हमको दइए। मिली आओ सबे सखी भागी चले, अब तो ब्रज में बांसुरी रहिए। इस कवित में रसखान कवि कह रहे हैं कि हमेशा कृष्ण के पास रहने वाली गोपियाँ कृष्ण की बांसुरी से ईर्ष्या करती हुई एक दूसरे से कहती है कि कान्हा को बांसुरी ने अपने वश में कर लिया है। कान्हा तो अब सिर्फ बांसुरी को अपने पास रखता है। वे कहती है दूसरी सखियों से कि हे सखी, अब कृष्ण हमें क्यों चाहेंगे, यह बांसुरी हमेशा उनके साथ रहने लगी है। इस बांसुरी ने कृष्ण को मोहित कर लिया है, वह हमें सदा जलाती रहेगी, इसलिए आओ अब हम सब मिलकर व्रत छोड़कर भाग जाएं। हमारा स्थान अब इस बांसुरी ने ले लिया है, अब तो व्रज में बस यही बांसुरी ही रहेगी। इस प्रकार हमेशा कृष्ण बांसुरी को अपने पास रखते हैं तो गोपियों गोपियों को जलन महसूस हो रही होती है। गोपियाँ कहती है एक दूसरे से कि कृष्ण तो अब बांसुरी के हो गए हैं, बांसुरी ने कृष्ण को अपने वश में कर लिया है, तो अब हमारा यहाँ पे क्या काम। तो वो एक दूसरे से कहती है कि चलो सखी, हम तो व्रत छोड़कर कहीं भाग चलते हैं।
फिर दूसरे कवित में रसखान बताते हैं कि मोर पका सिर ऊपर राख्यो, गुंज की माल गरे पहरोगी। ओढ़ी पीताम्बर ले लखोटी, बन गोदन ग्वारन संग फिरूँगी। भाव तो वही मेरो रसखानी, सो तेरे कहिए सब स्वांग करूँगी। या मुरली मुरलीधर की अदरा धरी अदरा ना धरोगी। तो दूसरे कवित में रसखान कवि बताते कि श्री कृष्ण का संवाग रचने वाली गोपियाँ कहती है, संवाग मतलब नकल करना, किसी का वेश धारण करना। तो गोपियाँ श्री कृष्ण का संवाग रचने वाली कहती है कि हम अपने सिर पर मोर पंख का मुकुट पहनेंगे जैसे कि श्री कृष्ण पहनते थे। अपने गले में गुंगची की लाल लाल दानों की माला पहनेंगे, अपने कंधों पर पीताम्बर ओढ़ेंगे और छोटी सी लाठी लेकर ग्वालों के साथ वन में जाकर गायों को चराने का अभिनय करेंगे, मतलब नाटक करेंगे कि जिस प्रकार भगवान कृष्ण अपने गले में गुंगचे की माला पहनते, अपने सिर पर मोर मोर पंख का मुकुट धारण करते और अपने कंधे पर पीताम्बर धारण करते और इसके साथ ही गायों को चराने वन में जाते। तो हम हम भी श्री कृष्ण का ऐसा ही अभिनय करेंगे। श्री कृष्ण को जो भी पसंद था वे सब हम करेंगे, पर एक काम वे कभी नहीं करेंगे। गोपियाँ कह रही है जैसा श्री कृष्ण को पसंद है हम भी वैसे ही करेंगे, वो जैसे है हम भी वैसे ही रहेंगे, पर श्री कृष्ण का एक काम हमको नहीं पसंद है तो हम वो नहीं करेंगे। क्या कि श्री कृष्ण ने जिस बांसुरी को अपने होठों पर रखकर बजाया था उस बांसुरी को वे अपने होठों पर कभी नहीं रखेगी, क्योंकि वह गोपियाँ बांसुरी को अपनी सौतन मानती है। क्यों? क्योंकि श्री कृष्ण हमेशा अपनी बांसुरी को अपने पास रखते हैं, उसे अपने होठों पर रखकर बजाते हैं, तो गोपियों को बांसुरी से जलन हो रही है। गोपियाँ उस बांसुरी को अपनी सौतन समझ रही है। सौतन का मतलब सौत पति की दूसरी पत्नी होता है। तो दोनों ही कवि में गोपियों की मनस्थिति का रसखान कवि ने वर्णन किया है कि किस प्रकार गोपियों को बांसुरी से जलन हो रही है, वो ब्रज से भाग जाना चाहती है। और दूसरे कवित में गोपियाँ बता रही है कि वो कृष्ण बनने का अभिनय करेगी, जो कृष्ण को पसंद है वो करेगी, लेकिन बांसुरी को कभी अपने होठों पर नहीं रखेगी। क्यों? क्योंकि वो तो बांसुरी से जलन जलन जलती है, वो बांसुरी को अपने होठों पर कभी रखना नहीं चाहेगी, वह उसको अपना सौतन समझती है। Okay, thank you.